ये है राइस वाटर जो कि हम चावल बनाते हैं और तो भिगोते हैं ना उससे पहले। बस जब कच्चे चावल भिगोते हैं वही पानी है, पका हुआ नहीं है इसमें कुछ भी। जब कच्चे चावल भिगोते हैं तो ऐसा वाइट पानी हो जाता वो है। और फिर यहाँ है ये दाल, ये देखिए ये दाल है और इसके बाद भी ये पानी जो है, ये देखिए वाइट पानी हो गया है, बिल्कुल वाइट, ठीक है। ये पानी हमारे पौधों के लिए इंस्टेंट एनर्जी देने वाला पानी होता है। ये देखो भैया, तो ये पानी ना बिल्कुल भी ना फेंकें आप, ये पानी हमेशा यूज़ करें और आपको पूरी गर्मी हो या सर्दी हो फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें जो है इसके पोषक तत्व जो होते हैं ना हमारे खाने पीने के पोषक तत्व इस पानी में आ जाते हैं और हमारा पानी पोषण से भरा हुआ हो जाता है। तो ये पानी कभी भी ना फेंकें। अब धूप थोड़ी कड़क होने लगी तो धूप में तो बैठा नहीं जा रहा है और सोचा कि चलो अब अंदर जाने से पहले आपको दिखा देती हूँ कि मैंने अभी आज और कल में कौन-कौन से बीज लगाए हैं और मेरी जो कलम लगी हुई है यानी कि cuttings लगी हुई हैं उनका क्या हाल है। चलिए एक नज़र डाल लीजिए आप। ये जो ट्रे है मैंने इसमें इधर तुलसी के बीज डाल दिए हैं और इधर ये कैलेंक सॉरी कोचिया कोचिया का जो बीज होता है वो देखिए झाड़ियों समेत ही लगा दिया, क्योंकि इसका जो बीज होता है ना वो हमें पता ही नहीं चलता कौन सा है। तो मैंने वो पूरी की पूरी झाड़ी सी ही ऐसे ही लगा दी है और इधर आधे हिस्से में मैंने तुलसी के बीज डाल दिए हैं। और अगर cuttings का हाल अगर आपको दिखाऊं मैं तो cuttings तो भाई अभी तो ऐसा लग रहा है जैसे सौ परसेंट चल रही हैं, बाकी पता नहीं कैसे चलेंगी कैसे नहीं। आ, ये देखिए सारे के सारे पत्ते जो हैं बिल्कुल अच्छे हैं, कोई भी पत्ता किसी भी पौधे में किसी भी कलम में मुरझाया हुआ नहीं लग रहा है मुझे। तो ये तो अच्छा ही लगेगा कि अगर अगर पौधे सारे हो जाते हैं तो कितने सारे पौधे होंगे ना, मज़ा आ जाएगा। और मैं तो धर्मशाला खोल रही हूँ पौधों की <laughs> इतने सारे पौधे हो रहे हैं। और ये देखिए ये जो मैंने पिछले साल गर्मियों में बीज डाल दिए थे करी पत्ता के, और ये देखिए एक पौधा ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, और भी कई सारे पौधे हैं जो जगह जगह मैंने बीज डाल रखे हैं और हो रहे हैं। और ये देखिए <clears throat> calendula का फूल जब सूख जाता है तो उसके बाद ये देखिए ये जो दिख रहे हैं ना कीड़े कीड़े से, ये कीड़े जैसे ही लगते हैं इसके बीज। तो इसको अभी मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी और इसके जब बीज बन जाएंगे तो मैं आपको पूरा तरीके से दिखाऊंगी कि इसके बीज कैसे होते हैं। फूल सूख जाएगा, अब उसके बाद बीज पक जाएंगे इसके। और ये देखिए ये दूसरे कलर का कैलेंडुला है और इसमें दूसरा कलर है, ये प्रॉपर येलो कलर है। दोनों ही कलर ये जो मैंने बीज से उगाए थे उससे दो तीन पेड़ ही उगे मेरे पौधे, तो ये आपके सामने है। और ये देखिए ढेर सारे आप देख रहे हैं ना, ये पिटूनिया ही पिटूनिया हो रहे हैं। मेरे जो बीज से उगाते हैं ना, ऐसे बीज डाल देती थी मैं पिछले लास्ट ईयर भी, ऐसे ही हो रहे हैं और ये भी ऐसे ही हुए जा रहे हैं। और यहाँ अगर आप देखेंगे तो सिनेरेरिया मैंने ऐसी जगह पे रख दी है जहाँ पर केवल छाँव आती है। ये देखिए, ये वाला जो एरिया है यहाँ पर केवल छाँव आती है, धूप बिल्कुल भी नहीं आती, ना सुबह ना शाम ना दोपहर ना रात, कभी नहीं। <laughs> रात को तो धूप नहीं आती है, लेकिन यहाँ किसी भी टाइम धूप नहीं आती है और इस जगह पर मैंने रख दी है ये, क्योंकि इनको धूप अब बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है। फूलों का रंग देखिए थोड़ा सा डल गया है, मतलब दो तीन परसेंट इनका फूलों का जो रंग है वो डल चला गया। और अभी तो ये चलेंगे, अभी तो एक डेढ़ महीने ये कहीं नहीं जा रहे, अप्रैल तक ये फूल इसी तरीके से बरकरार रहेंगे। इसीलिए मुझे ये फूल जो है ना बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। और मेरा ये कॉर्नर देखेंगे आप तो थोड़ा सा सामान मत देखना क्योंकि मैं गार्डन में लगी ही रहती हूँ काम करने, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ गार्डनिंग के हिसाब से कुछ ना कुछ रखा ही रहता है। और ये मेरा फ्रंट एरिया है, तो देखिए यहाँ पर पूरी ग्रीनरी है यहाँ पर, और यहाँ पर भी पूरी ग्रीनरी है, चारों तरफ ग्रीनरी ही ग्रीनरी दिखाई देगी आप। थोड़ा सा गंदा भी दिखाई देगा, लेकिन अब जो गार्डन है ना उसमें ग्रीन कम दिखाई दे रहा है, इस तरह की डंडियाँ ज़्यादा दिखाई दे रही हैं। तो ये डंडियाँ भी हरी हो जाएंगी और ये मेरे पौधे भी जो है ना बहुत ही अच्छे से हरे से ग्रोथ हो जाएंगे। बस चलिए इसकी update देना चाहती थी आपको कि क्या क्या। और एक ये दिखाती हूँ आपको, ये जो प्लांट है ना ये खजूर का पौधा है। और ये खजूर मैंने, जो हम खजूर खाते हैं ना सर्दियों में, खजूर आपने भी खाए होंगे, जो खजूर हम खाते हैं ना वही मैंने उगा दिए, बीज डाल दिए। तो एक पौधा ये है, और ये एक्सपेरिमेंट का ही बता रही हूँ ना मैं आपको। ये देखिए एक पौधा ये है, दो पौधे मेरे खजूर के हो गए, खजूर लगे या ना लगे लेकिन पौधा हो गया, इससे मुझे बहुत खुशी मिली। क्योंकि जब हम कोई चीज़ खा रहे हैं और उसका बीज हमने उगा दिया ऐसे ही हंसते हंसते कि उगेगा तो उग जाएगा, उसकी कोई इंतज़ार भी नहीं होती है, कुछ ऐसा वेट करने का कुछ रीज़न नहीं होता कि भाई मैंने उगाया है या पैसे खर्च किए हैं। खजूर खा रही थी उठाकर मैंने और आर्चिक ने सोचा कि चलिए पौधे लगा देते, और पौधे तो बहुत सारे हुए थे लेकिन बहुत ज़्यादा केयर नहीं करी क्योंकि कम से कम पचास पौधे हुए थे, दो तीन पौधे जो मैंने लगा दिए इसमें वो लग गए, और पौधे तो बहुत ही सारे होते, अगर केयर करती तो बहुत सारे खजूर के पौधे हो जाते। और मतलब ये मेरी मिस्टेक थी कि कम से कम रख तो लेती मैं, उन्होंने केयर नहीं की थी बिल्कुल भी, और वो सूख गए, ख़राब हो गए। कुछ बंदर खींच के ले गए, कुछ ऐसे मतलब बिना केयर के तो चीज़ नहीं चल पाएगी ना ऐसे ही। लेकिन ये खजूर का जो रिज़ल्ट था ना वो मुझे बहुत अच्छा लगा। और बादाम का पेड़ भी मैं अब उगाने वाली हूँ, बादाम का, बादाम से जो हम बादाम खाते हैं ना वो बादाम से मैं आपको पूरी वीडियो दिखाऊंगी।
वो पौधा उगाकर। तो आप देखिएगा ज़रूर, बने रहिएगा मेरे व्लॉग्स में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना भैया, कर लो सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने में तुम्हारा क्या जा रहा है, फ्री में है। फ्री में सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और और बहुत सारी बार देखो मेरी वीडियो को, देखो, दिखाओ, दूसरों को भी दिखाओ, समझ में आएगा। पौधे ही लगाना बता रही हूँ ना, बम बनाना नहीं बता रही हूँ मैं। <laughs> पौधे लगाना ही सिखा रही हूँ, तो ये सीखो, पौधे लगाना बहुत ज़रूरी है। मिलते हैं बाद में, बाय। लाइक कर दो पहले, लाइक कर दो पहले, मुझे नहीं पता, लाइक करो, लाइक करो, लाइक करो, लाइक करो। और जो वो लाल सा नीचे दिख रहा है ना, उससे सब्सक्राइब कर लो और एक घंटी बन रही होगी उसको दबा दो। टच करोगे तो दब जाएगा, फोर्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, टच करो, बेल आइकन दब जाएगा। और जितनी भी वीडियोस मैं शेयर करती हूँ ना, व्लॉग शेयर करती हूँ, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाती है। मिलते हैं, बाय, अगली वीडियो में। Bye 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 bye. कर तो दो पहले, तभी तो जाऊंगी। कर दो, सब्सक्राइब कर दो। चलो बाय।
मुश्किल भी तुम हो, हल भी तुम हो, और जो चल रही है दिल में वो हलचल भी तुम हो। ज़िंदगी में टेंशन ऐसे पीछे पड़ी है जैसे उसका पहला प्यार मैं ही हूँ।